हेलो बच्चों, very very good morning to all of you. कैसे हैं आप लोग? बहुत अच्छे। तो आज फिर आपका एक अलग लेक्चर के साथ Physics का एक छोटा सा इलेक्ट्रोस्टेट और electric charges से रिलेटेड हम एक फिजिकल डायलॉग के रूप में एक छोटा सा टॉपिक आपके बीच में लेके आए हैं, जिसमें कुछ चुनिंदे चुनिंदे और अच्छे अच्छे छोटे छोटे क्वेश्चंस हैं, जो कॉन्सेप्ट आप लोग जानते हैं कि नहीं जानते हैं, बस ये बताने के लिए आए हैं कि ऐसा भी कुछ होता है। ये कॉन्सेप्ट आपको जानकारी में रहेगा तो आगे जब हम इसको स्टार्ट करेंगे तो वहाँ आपको बेहतर तरीका से समझ में आएगा। तो देखिए आपके सामने क्या लिखा गया है। पहले कुछ बता दें कि ये आपका छोटा सा प्यारा सा, ठीक है, यूट्यूब चैनल Sharda Classes जो आप लोग का चैनल है, तो इसको सब्सक्राइब करना, लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना भूलना नहीं है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और ये क्लास देखने के बाद आप हमको रिस्पॉन्स जरूर दीजिएगा, तब हम ये फ्रेश चैप्टर आपको स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो आज का जो हमारा टॉपिक है, आपका पढ़ना क्या है, Physics किसके लिए है, आपको दिखाई दे रहा होगा 11, 12th, medical, engineering, IIT, NEET, KVPY, Olympiad, NTSE. ये बेटा ऐसे नहीं लिखा गया है, मैं आपको जितना कुछ लिख के दिया हूँ वो सारी आवश्यकताएं आपका हम पूरा जरूर करेंगे। फिलहाल तो जो क्वेश्चन हम लेके आए हैं, छोटा-छोटा टर्म लेके आए हैं, उसको समझने का कोशिश करते हैं। और ये बच्चा 7, 8, 9, 10, 11, 12 सब में पढ़ता है, 7 से पढ़ता है। पहला क्वेश्चन हमारे पास है, does a heavy mass attract a lighter mass with a greater force. यानी कहने का मतलब यह है कि क्या अधिक मास वाला, अधिक द्रव्यमान वाला, हिंदी में लिख देते हैं क्वेश्चन पहले, अधिक द्रव्यमान वाला वस्तु हल्के वस्तु को अधिक बल से आकर्षित करता है, अधिक बल से आकर्षित करता है। यही हमारे पास एक क्वेश्चन है। क्या है कि मान लो कि ये आपको पता होगा कि जब दो वस्तु के पास मास होता है, जब दो वस्तु के पास, दो बॉडी के पास, दो सब्सटेंस के पास, दो ऑब्जेक्ट के पास मास होता है, इट मीन्स कि उसके बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगता है, ऑलवेज अट्रैक्शन लगता है। जब मास होगा तो हमेशा अट्रैक्शन लगेगा, जब चार्ज होगा तो अट्रैक्शन और रिपल्सन दोनों लगेगा। यानी चार्ज जब होगा तो आकर्षण भी लगेगा और विकर्षण भी लगेगा। लेकिन जब केवल मास होगा तो वहां पर केवल आकर्षण बल काम करता है, ठीक है। ये आपको कहानी है।
हम कई एक बार पढ़ाते हैं तो एक क्वेश्चन बेटा उठाते हैं, इसको बताने से पहले हम एक क्वेश्चन आपसे पूछते हैं, जरा आप हमको बताइएगा, इसके बाद तो आपको समझ में आ ही जाएगा कि एक मच्छर और एक हाथी, दो बॉडी है, दोनों के पास कुछ ना कुछ मास है। मच्छर का भी कुछ मास होगा, बिल्कुल होगा, नेग्लिजिबल ही सही, लेकिन कुछ तो मास होगा। हाथी के पास भी मास होगा, तो दोनों बॉडी के पास मास है, तो हाथी भी मच्छर पर बल लगाएगा और मॉस्क्यूटो जो है वो भी एलिफेंट पर बल लगाएगा। आपके पास क्वेश्चन ये रहा कि मच्छर हाथी पर ज़्यादा बल लगाएगा या हाथी मच्छर पर ज़्यादा बल लगाएगा। ठीक है, मोस्टली बच्चे ये जवाब देते हैं अक्सर, तुम लोग भी सोच के हमको बता दो, बता दो हम भी जान जाए कौन ज़्यादा बल लगाएगा। बताइए क्या कौन ज़्यादा बल लगाएगा, मच्छर हाथी पर ज़्यादा बल लगाएगा या हाथी मच्छर पर ज़्यादा बल लगाएगा? तो बेटा कोई किसी पर ज़्यादा बल नहीं लगाएगा। क्यों नहीं लगाएगा? अब कहानी इसी से शुरुआत होता है। कहता है कि एक अधिक मास वाले वस्तु जो है एक निम्न मास वाले वस्तु को क्या ज़्यादा बल से अपनी ओर आकर्षित करेगा, ज़्यादा बल से करेगा या फिर ज़्यादा बल से नहीं करेगा, वही आपके पास क्वेश्चन है। तो चलिए इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं। जैसे मान लो कि आपका एक बॉडी है, फोर्स का कहानी बताएंगे। देखो बेटा, जब फोर्स का कहानी आएगा तो किसी भी बॉडी को पहला काम हमारा होगा कि किसी भी बॉडी को पॉइंट शेप एज्यूम करेंगे। क्या करेंगे? किसी, जब हम फोर्स पढ़ाएंगे तो वहां सिखाएंगे बहुत कुछ, लेकिन यहाँ पर है फोर्स का कहानी, आकर्षण का कहानी हो तो बल ही आकर्षित और विकर्षित होता है। तो फोर्स का कहानी आएगा तो किसी भी वस्तु को पहला पॉइंट होगा हमारा कि पॉइंट शेप एज्यूम करेंगे। क्या करेंगे? बिंदु मात्र आकृति का उसको मान लेंगे, पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट कहेगा कि बिंदु मात्र आकृति को क्यों मानेंगे, क्योंकि फोर्स निकालने के लिए चाहे वो ग्रेविटेशनल फोर्स हो, electrostatic force हो, आपको दोनों बॉडी के बीच के एग्जैक्ट डिस्टेंस निकालना होता है। तो ऐसा क्यों करेंगे? एग्जैक्ट डिस्टेंस निकालने के लिए, क्योंकि दोनों में आर का वैल्यू लिखा जाता है। एग्जैक्ट डिस्टेंस निकालने के लिए हमको पॉइंट शेप मानना होगा। तीसरा पॉइंट, जो पॉइंट शेप मानेंगे वो कैसे मानेंगे हम वहां समझाएंगे भी आपको, लेकिन जो पॉइंट शेप बॉडी का मानेंगे तो चूंकि अट्रैक्शन का कहानी है तो अट्रैक्शन में मास ज़्यादा मायने रखता है, तो बॉडी का टोटल बॉडी का मास कहाँ लोकेट करेगा। जैसे हम आपको एक एग्जांपल दे दें कि ये बॉडी है हमारा, तो इसका पॉइंट शेप अगर मानेंगे तो इसमें हम आप उंगली लगाए हुए आपको दिखाई दे रहा होगा, तो जिस पोजीशन पर हमारा ये उंगली लगा हुआ है इसका मतलब ये इधर उधर नहीं हो रहा है। It means क्या, इस बॉडी का पूरा मास हमारे उंगली पर लाई कर रहा है, उंगली पर स्थित है। तो ये उंगली जहां लगा हुआ है बुक पर, उसी को, उसी पॉइंट को क्या मान लेंगे, पूरा का mass according to centre of mass के नियम से टोटल का टोटल द्रव्यमान हमारे उंगली पर यानी इस वस्तु के इसी बिंदु पर केंद्रित है, उसी बिंदु शेप का बॉडी मान लेंगे और मानेंगे कि ये बिंदु ही ये बॉडी है। ठीक है, ये तीन चीज आपको जानना जरूरी है। सेंटर ऑफ मास से एज्यूम करेंगे तो एक आपका बॉडी का मास कम है, दूसरा बॉडी का मास आपको बहुत ज्यादा है। ठीक है, अब दोनों के बीच का जो डिस्टेंस हम ले रहे हैं वो दोनों के बीच का डिस्टेंस मान लेते हैं कि इन दोनों के बीच का डिस्टेंस आपको आर है। तो दो बॉडी है, एक आपके हैवी मास वाला है, एक आपका कम मास वाला है, तो दोनों के बीच में जो फोर्स लगेगा वो अट्रैक्टिव फोर्स लगेगा। यानी ये आपका किधर फोर्स लगाएगा, तो ये आपका इधर फोर्स लगाएगा और ये आपका इधर फोर्स लगाएगा। मान लेते हैं कि ये फोर्स आपका एफ वन लगा रहा है, ये फोर्स आपका एफ टू लगा रहा है। ये क्या कर रहा है, एफ वन फोर्स से इसको अपनी ओर खींच रहा है बड़ा मास वाला को, या एफ टू फोर्स से ये अपनी ओर आकर्षित कर रहा है लाइटर मास वाले यानी हल्के मास वाला कम द्रव्यमान वाले को अपनी ओर खींचने का काम कर रहा है। अब दोनों में कहानी क्या होगा वो जानना ज्यादा दिलचस्प है। कहानी ये होगा, पहला नंबर पॉइंट कि आपका दोनों फोर्स का जो मैग्नीट्यूड होगा, मैग्नीट्यूड कहने का मतलब ये हुआ कि आपका ये एफ वन जो फोर्स लगाएगा एफ टू पर, इसका जो मैग्नीट्यूड होगा, और जो एफ टू जो एफ वन पर फोर्स लगा रहा है यानी बड़ा वाला जो छोटा वाला पर लगा रहा है, ये दोनों आपको बराबर होगा। ये दोनों क्या होगा, बराबर होगा। तो मच्छर जितना हाथी पर बल लगाएगा उतना हाथी भी मच्छर पर बल लगाएगा, डायरेक्शन अपोजिट होगा। मच्छर अपनी ओर खींचेगा आ हाथी अपनी ओर खींचेगा। तो मच्छर मान लो कि मच्छर पश्चिम में खड़ा है और हाथी पूरब में खड़ा है, तो मच्छर पश्चिम की ओर खींचेगा, यानी बल का जो डायरेक्शन होगा मच्छर का वो पश्चिम की ओर होगा, और हाथी का जो दिशा होगा वो आपका पूरब की ओर होगा। डायरेक्शन अपोजिट हो जाएगा, मैग्नीट्यूड में कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। जितना बल हाथी मच्छर पर लगाएगा उतना ही बल मच्छर भी हाथी पर लगाएगा। तो ये आपका from Newton's third law, Newton के तीसरा नियम जो कहता है उसके नियम से काम करता है। न्यूटन्स थर्ड लॉ, न्यूटन्स कौन सा लॉ, थर्ड लॉ। न्यूटन्स का जो तीसरा नियम है वो न्यूटन के तीसरा नियम के आधार पर जो एफ वन लगा वो एफ टू के बराबर हो गया, मैग्नीट्यूड है। आप इस पर वेक्टर क्वांटिटी है तो तीर का निशान दे भी सकते हैं, नहीं भी दे सकते हैं, फिलहाल है वेक्टर तो चलिए हम आपके सामने तीर का निशान इस पर रिप्रेजेंट कर देते हैं। ठीक है, ये हो गया पहला नंबर पॉइंट। दूसरा नंबर पॉइंट ये होगा कि आपका एफ वन जो फोर्स लगाएगा उसका डायरेक्शन एफ टू से क्या हो जाएगा, विपरीत दिशा में हो जाएगा। तो एफ वन एफ टू के विपरीत दिशा में होगा, तो डायरेक्शन क्या होंगे, अपोजिट होंगे। इससे क्या पता चला कि डायरेक्शन जो होगा वो आपका अपोजिट होगा, विपरीत दिशा में होगा। किस दिशा में होगा, विपरीत दिशा में होगा। किस दिशा में होगा, विपरीत दिशा में लगाएगा, लेकिन जो फोर्स लगाएगा वो आपका समान मात्रा का लगाएगा। समान मात्रा का फोर्स, समान मात्रा का बल आपको विपरीत दिशा में लगेगा, ठीक है। Same magnitude of forces applied on opposite direction, ठीक है। समान मात्रा का फोर्स विपरीत दिशा में लगाया जाएगा, ठीक है। और ये जो है आपका चार्ज के केस में भी अवेलेबल होता है, ये प्रॉपर्टी आपका चार्ज के केस में भी अवेलेबल होता है। It is also available, also available in case of charge, in case of charge, ठीक है। ये आपको चार्ज के स्थिति में भी, चार्ज के स्थिति जो आवेश होगा उस स्थिति में भी ये आपको देखने को मिलेगा, उसमें कहीं से कोई डाउट नहीं होगा। हम आपको बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन दिखाएंगे। आगे देखिएगा चार्ज में कैसे ये काम करेगा। तो बेटा मान लो कि ये आपका टू कूलम चार्ज है, मान लेते हैं, मेरी मर्जी है, और ये आपका टेन कूलम चार्ज है, दस कूलम। एक कूलम आपको बहुत छोटा अमाउंट नहीं होता है चार्ज का। आज हम क्लियर करके दिखा देंगे कि एक कूलम जो आप चार्ज कहते हैं वो बहुत बड़ा अमाउंट होता है। कैसे होता है वो भी अभी हम क्लियर करेंगे, थोड़ा सब्र तो कीजिए आप लोग। अब दो कूलम दिया हुआ है और ये दिया हुआ है। अब बेटा ये सेम चार्ज है तो विकर्षण होगा, हम चार्ज को निगेटिव अपोजिट कर दिए, दोनों को पॉइंट से माने हैं, क्यों माने हैं वो हम पहले आपको समझा चुके हैं। अब जरा ध्यान से देखिएगा तो ये आपका इधर फोर्स लगाएगा, इसको मान लेते हैं एफ वन, और ये आपका इधर फोर्स लगेगा, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, इसको मान लेते हैं एफ टू। कहानी वही होगा कि एफ वन का मैग्नीट्यूड आपको एफ टू यानी दो कूलम वाला जो दस कूलम पर लगाएगा उतना ही दस कूलम वाला भी दो कूलम पर लगाएगा। इट मीन्स क्या कि इसमें भी वही कहानी होगा कि एफ वन का मैग्नीट्यूड जो होगा वो एफ टू के मैग्नीट्यूड के बराबर हो जाएंगे। एफ वन का जो मैग्नीट्यूड होगा वो क्या हो जाएगा, एफ टू के मैग्नीट्यूड के बराबर हो जाएंगे, इसमें कोई डाउट नहीं है, एफ टू के मैग्नीट्यूड के बराबर हो जाएंगे। तो ये आपका एफ टू के मैग्नीट्यूड के बराबर हो गया। डायरेक्शन इसका भी ऑपोजिट होगा, ये अपनी ओर खींचेगा और वो अपनी ओर खींचेगा, ये इस दिशा में खींच रहा है, वो उस दिशा में खींच रहा है, ठीक है। तो जब ये कहानी आपको देखने को मिलेगा तो म्यूचुअली अट्रैक्टिव फोर्स लगेगा। कैसा लगेगा, यहां पर जो फोर्स लग रहा है वो आपको म्यूचुअली अट्रैक्टिव फोर्स लग रहा है, दोनों तरफ आपका म्यूचुअली अट्रैक्टिव फोर्स। कैसा फोर्स, तो अट्रैक्टिव फोर्स लग रहा है, mutually attractive force in opposite direction. किसमें, इन अपोजिट डायरेक्शन, विपरीत दिशा में समान मात्रा का फोर्स लग रहा है। In opposite direction, in opposite direction किसमें लग रहा है, इन अपोजिट डायरेक्शन, ठीक है। In opposite direction mutually attractive force in equal amount in opposite, एक सेकंड, एक सेकंड रुक जाओ, इक्वल अमाउंट का फोर्स लगा, मैग्नीट्यूड का तो चर्चा ही नहीं किए। Mutually attractive force in हम्म, क्या बोले, इन आपका mutually attractive force in equal magnitude या सेम मैग्नीट्यूड। मैग्नीट्यूड क्या होगा, same magnitude and opposite direction, और डायरेक्शन क्या हो जाएगा, अपोजिट हो जाएगा। दिशा आपके अपोजिट डायरेक्शन, दिशा आपके विपरीत हो जाएंगे, लेकिन आपका फोर्स जो लगेगा अट्रैक्टिव फोर्स लगेगा, इक्वल और सेम मैग्नीट्यूड का लगेगा। मैग्नीट्यूड सेम मैग्नीट्यूड, समान मात्रा की फोर्स विपरीत दिशा में लगेगा। यहां पर हिंदी में भी लिख सकते हैं हम लोग क्या, समान मात्रा का बल, समान मात्रा का बल विपरीत दिशा में लगेगा, विपरीत दिशा में लगेगा। समान मात्रा का बल क्या होगा, विपरीत दिशा में लगेगा। तो ये आपको चार्ज के कंडीशन में भी देखने को मिलेगा, ठीक है। तो अट्रैक्टिव फोर्स एग्जिस्ट बिटवीन आपका two masses and two charges also. तो अट्रैक्शन का कहानी मास में भी होता है और आपको चार्ज में भी होता है। तो अभी अट्रैक्शन का कहानी पढ़ रहे थे, तो एक और पॉइंट हम लिख सकते हैं क्या, attractive forces act between two masses and two charges also, ठीक है। यानी आकर्षित, आकर्षण बल जो होगा वो ये भी लिख देते हैं, आकर्षण बल, आकर्षण बल दो द्रव्यमान तथा दो आवेश वाले वस्तु में लगता है। वस्तु में क्या है, लगता है। तो वस्तु के पास चार्ज होगा तब भी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगेगा और मास होगा तब भी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन आपका काम करेगा, ठीक है। यहां तक मेरे ख्याल से कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। यहां तक समझ में आ गया, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था। तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि किसके पास कितना चार्ज है, कितना मास है, उससे कोई मतलब नहीं है। इसी का कारण है बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है जो हम आपको समझाने जा रहे थे कि पृथ्वी का मास छः into ten to the power twenty four K G होता है और आपका और हमारा मास साठ, पैंसठ, सत्तर किलो और पचास किलो होता है। अगर ये सेम अमाउंट का नहीं लगाता तो हम लोग को पृथ्वी अपने केंद्र की ओर खींच लेता। कहाँ खींच लेता? केंद्र की ओर खींच लेता। समझ में आ गया, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। चलिए नेक्स्ट देखते हैं।
अगला हमारा क्वेश्चन क्या है सो देखिए, क्या कहता है कि does the mass of an ion differ from its atom. क्या कहता है कि क्या, ठीक है, आयन का, आयन का द्रव्यमान परमाणु से भिन्न होता है। पूछ रहा है कि क्या आयन का द्रव्यमान परमाणु से भिन्न होता है। क्या कहता है, यदि हाँ, यदि हाँ, अगर होता है, यानी यदि हाँ कहने का मतलब क्या, यदि हाँ या यदि होता है तो यह अधिक या कम, अधिक या कम, और कितना अधिक और कितना कम, कितना अधिक और कितना कम। बहुत ही खूबसूरत क्वेश्चन है। क्या कहता है कि क्या does the mass of an ion differ from its atom, क्या किसी परमाणु का मास जो होगा उसी परमाणु का मास, यानी किसी परमाणु का मास उसी परमाणु के आयंस के मास से भिन्न हो सकता है। जैसे हाइड्रोजन एटम ले लिए और हाइड्रोजन का आयन भी ले लिए, तो क्या हाइड्रोजन आयन का मास जो होगा वो हाइड्रोजन एटम के मास के बराबर होगा या नहीं होगा, यही इसमें पूछ रहा है। कहता है कि अगर भिन्न होता है, दोनों का मास अलग होगा तो कितना ज्यादा होगा और कितना कम होगा, अधिक होगा या कम होगा, बढ़ेगा या घटेगा, और कितना से बढ़ेगा और कितना से घटेगा, यही क्वेश्चन आपको पूछा गया है। जरा ध्यान से देखिएगा, हम बहुत अच्छी तरह से इसको एक्सप्लेन करके समझाते हैं। बेटा मान लो ये तुम्हारा एटम है, क्या है, एटम। <clears throat> जनरली एटम जो होता है वो आपका न्यूट्रल होता है। क्या होता है, न्यूट्रल होता है, यानी उदासीन होता है। उदासीन कहने का मतलब जितने पॉजिटिव चार्ज उतना ही निगेटिव चार्ज होता है, ठीक है। तो ये न्यूट्रल होगा, एटम क्या होगा, न्यूट्रल होगा। तो एटम जब न्यूट्रल होगा तो उसका कुछ ना कुछ क्या होगा, मास होगा। अब एटम से हम क्या करते हैं कि इलेक्ट्रॉन को निकालते हैं। इलेक्ट्रॉन को क्या कर रहे हैं, निकाल रहे हैं। एटम से क्या कर रहे हैं कि इलेक्ट्रॉन को रिमूव कर रहे हैं, बाहर निकाल रहे हैं। जैसे ही इलेक्ट्रॉन को निकालिएगा तो किसी भी एटम से जब इलेक्ट्रॉन निकाला जाता है तो उस एटम पर एक पॉजिटिव चार्ज आ जाता है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये जो एटम आपको होगा वो आयंस में चेंज कर जाएंगे। कैसे आयंस में, तो केटायन में बदल जाएगा। किस में बदल जाएगा, केटायन में बदल जाएगा और इस पर जो चार्ज आ जाएगा वो आपका पॉजिटिव आ जाएगा। और बॉडी कैसा चार्ज हो जाएगा? तो पॉजिटिवली चार्ज हो जाएगा। कैसा चार्ज हो जाएगा? पॉजिटिवली चार्ज हो जाएगा। प्रोटॉन और न्यूट्रॉन अनडिस्टर्ब होता है। प्रोटॉन और न्यूट्रॉन नाभिक में पाए जाते हैं, उसको हम डिस्टर्ब नहीं कर सकते हैं। और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन के द्वारा बहुत पावरफुल रेडिएशन होता है जिसके पास इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक दोनों बिहेवियर पाया जाता है। उसका जब बम्बार्डिंग करवाते हैं किसी भी एटम पर, तब वहां से इलेक्ट्रॉन बाहर निकलता है या फिर उसमें इलेक्ट्रॉन को हम डाल पाते हैं। ये भी ध्यान में रखिएगा। तो आयंस आ गया, पॉजिटिवली चार्ज आ गया। तो पॉजिटिवली चार्ज जब आया तो इसका मास क्या हो जाएगा, उसका कहानी देखिएगा। तो इसका मास क्या हो जाएगा, वो घट जाएगा। Mass will decrease, mass will decrease, mass क्या हो जाएगा, घट जाएगा। द्रव्यमान आपको घट जाएंगे, द्रव्यमान घट जाएगा। क्या जाएगा? घट जाएगा। अब द्रव्यमान कितना से घटेगा वो भी हम आपको समझा देते हैं, ध्यान से देखिएगा। द्रव्यमान आपका घट जाएगा। अब द्रव्यमान घटेगा कितना से, सो देखिए। अब इसके पास एक इलेक्ट्रॉन था, यहाँ पर तो इलेक्ट्रॉन का कुछ ना कुछ मास होता है, तो इलेक्ट्रॉन का मास कितना होता है, हालांकि कम होता है लेकिन होता तो है ना। तो इलेक्ट्रॉन का मास कितना होता है, nine point one into ten to the power minus thirty one, minus कितना, thirty one, ten to the power minus thirty one K G. कितना हो जाएगा, ten to the power minus, ten to the power minus thirty one K G, ठीक है। तो इतना केजी आपको मास होता है किसका, इलेक्ट्रॉन का। तो इलेक्ट्रॉन अगर बाहर निकल गया तो इतना मास तो आयंस का इसमें, इसमें था इलेक्ट्रॉन, तो इसका मास भी इसमें उपस्थित था, क्योंकि मास क्या होता है, किसी भी कंटेनर के अंदर जो क्वांटिटी कंजर्व होता है। आपको अगर बैठा देंगे तराजू पर और आपका वजन साठ किलो है, आ एक किलो सेब खरीद के एक किलो अंगूर खरीद के हम आपको खिला देंगे तो आपका वजन बासठ किलो हो जाएगा, ठीक है। तो आपका बॉडी एक कंटेनर है, जो डाल दिए वो हो गया। तो यहाँ पर क्या हुआ कि एक इलेक्ट्रॉन बाहर निकला, पहले इसमें था, और जब निकला तो क्या हो गया, मास घट गया। कितना घटा, तो इतना इलेक्ट्रॉन अपना मास लेके वहां से बाहर निकल गया हो, पहला नंबर चीज। दूसरा कि आपका एक एटम है, क्या है, एटम है, ध्यान से देखिएगा। दूसरा भी आपको दिखा रहे हैं, ये आपका एटम है। अब इसमें क्या कर रहे हैं कि एक इलेक्ट्रॉन को हम डाल देंगे, एक इलेक्ट्रॉन को क्या करेंगे, डाल देंगे। इलेक्ट्रॉन को क्या करेंगे, उसमें क्या किए थे, इलेक्ट्रॉन को बाहर निकाले थे, इसमें इलेक्ट्रॉन को ऐड कर देते हैं। इलेक्ट्रॉन को क्या कर देते हैं, जोड़ देते हैं। इलेक्ट्रॉन को जैसे ही आप इलेक्ट्रॉन को इसमें ऐड कीजिएगा तब यहाँ से क्या आ जाएगा कहानी, तो आपका ये बॉडी जो आ जाएगा ये आयंस में बदल जाएगा। इसको बेटा केटायन बोलते हैं और निगेटिव चार्ज वाला को एनायन बोलते हैं, ये भी जान लो, ठीक है। तो आपका इसमें जैसे ही इलेक्ट्रॉन को जोड़िएगा तो बॉडी आपका निगेटिवली चार्ज हो जाएगा, इस पर निगेटिव चार्ज आ जाएगा। कौन सा चार्ज आ जाएगा, निगेटिव चार्ज आ जाएगा। ये आपका निगेटिव चार्ज आ जाएगा, बॉडी आपका निगेटिवली चार्ज हो जाएगा।
कैसा हो जाएगा? निगेटिवली चार्ज हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें मास क्या होगा? तो इसका मास बेटा बढ़ जाएगा। मास क्या कर जाएगा? बढ़ जाएगा। मास विल इंक्रीज, इसका मास क्या हो जाएगा? इसका द्रव्यमान आपका बढ़ जाएगा। कितना से बढ़ेगा? तो इतना ही से बढ़ेगा। ई बराबर कितना? नौ दशमलव एक गुने दस पे पावर माइनस इकतीस के जी से इसका मास बढ़ जाएगा। इसका मास क्या हो जाएगा? बढ़ जाएगा, क्योंकि प्रोटॉन और न्यूट्रॉन कुछ नहीं हुआ है, इसमें इलेक्ट्रॉन निकल गया तो मास वैरी किया, दिखाई दिया। तो किसी भी एटम का, परमाणु का उसके आयंस के बराबर मास कभी नहीं होता, या तो घट जाता है नहीं तो बढ़ जाता है। जब इलेक्ट्रॉन वहां से बाहर निकलता है तो मास घट जाता है। कितना से घटेगा? तो अगर पांच गो इलेक्ट्रॉन बाहर निकला तो पांचों इलेक्ट्रॉन का जितना मास होगा उतना मास उसका एटम से आयन का कम जाता है। आप पांच गो इलेक्ट्रॉन अगर जोड़ दिए तो जितना इलेक्ट्रॉन आ गया उतना मास किसी भी आयंस में बढ़ जाता है। तो ये डिफर करता है और ये भी आपका बहुत खूबसूरत और बहुत अच्छा क्वेश्चन था। उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा कि एटम और आयंस के मास में क्या अंतर होता है। तो चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्या कहता है क्वेश्चन हमारे पास है, does the electric force that one point charge exerts, exerts on another point charge if other charges are brought nearby। क्या कहता है क्वेश्चन कि क्या एक बिंदु आवेश किसी दूसरे बिंदु आवेश पर जो वैद्युत बल लगाता है, क्या लगाता है? वैद्युत बल लगाता है, उसमें कोई परिवर्तन होगा यदि दूसरे वैसे बहुत सारे आवेशों को उसके नजदीक लाकर रख दिया जाता है। ये क्वेश्चन है, बहुत ही खूबसूरत और बहुत अच्छा क्वेश्चन। चलिए स्टार्ट करते हैं। मान लेते हैं कि कोई आपका पॉइंट चार्ज है, मानने की चीज है, मानते रहो, ठीक है। ये आपका कोई पॉइंट चार्ज है, इस पर मान लेते हैं बेटा प्लस क्यू वन है, ठीक है। और यहाँ कोई पॉइंट चार्ज है, इसको मान लेते हैं प्लस क्यू टू, ठीक है। अब दोनों चार्ज को हमने क्या मान लिया है, तो समान आवेश वाला मान लिया है, समान आवेश वाला माना है, यानी दोनों पर आवेश, ये भी पॉजिटिव तो ये भी पॉजिटिव। जब समान आवेश होगा तो फोर्स ऑफ रिपल्सन लगेगा, यानी विकर्षण बल लगेगा। कौन सा बल लगेगा? विकर्षण बल लगेगा। वो जरा ध्यान से देखिएगा कि क्या विकर्षण बल लगेगा, कैसे काम करेगा, वो हम जरा आपको समझाने की कोशिश कर रहे हैं। समझने का कोशिश आप लोग को करना है केवल। ये फोर्स आपका इधर लगेगा मान लेते हैं कि इधर जो फोर्स लग रहा है वो एफ वन लग रहा है और इधर जो फोर्स आपका लग रहा है ये आपका एफ टू लग रहा है। हमने पहले भी बताया है कि फोर्स का मैग्नीट्यूड सेम होगा, दिशा बदलेगा। मैग्नीट्यूड सेम होगा, दिशा बदलेगा, चाहे वो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स हो या फिर आपका फोर्स ऑफ अट्रैक्शन या ग्रेविटेशनल फोर्स हो, ठीक है। तो सपोज कर लेते हैं, सपोज कर लेते हैं कि यहाँ जो आपका फोर्स लग रहा है, इसमें जो फोर्स लग रहा है वो कितना लग रहा है, सौ न्यूटन इधर भी लग रहा है और सौ न्यूटन इधर भी लग रहा है। अब आप ध्यान से देखिएगा, जो क्वेश्चन था उसको हमने लिख दिया कि ये प्लस क्यू वन, ये भी पॉइंट चार्ज है, ये भी पॉइंट चार्ज है, दोनों पॉजिटिव है तो विकर्षण लगेगा, ये इधर धकेलेगा और वो इसको उधर धकेलने का काम करेगा। इस पर सौ न्यूटन का और इस पर भी कितना, हंड्रेड न्यूटन का बल आपको लगता हुआ दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। अब कहता है कि इसके नजदीक में और भी चार्जेज को ला के रख दिया जाता है। जैसे हम यहाँ पर क्या करते हैं, एक चार्ज आपको यहाँ क्यू थ्री को डाल देते हैं, एक यहाँ पर चार्ज हम क्यू फोर को डाल देते हैं, यहाँ पर चार्ज क्यू फाइव डाल देते हैं, यहाँ पर चार्ज क्यू सेवन डाल देते हैं, यहाँ पर चार्ज आपका क्यू एट डाल देते हैं। ऐसे हम बहुत सारे चार्ज को इसके नज़दीक में ला के रख दिए हैं। यहाँ पर क्यू नाइन डाल दीजिए, इधर आपका क्यू टेन डाल दीजिए, ठीक है। हमने क्या किया, बहुत सारे चार्ज को रखा है, आपको दिखाई दे रहा होगा। चार्ज सब हम प्रिंट करके दिखा देते हैं। यहाँ पर एक चार्ज डाल दिए, यहाँ एक चार्ज डाल दिए, यहाँ डाल दिए, यहाँ डाल दिए। इसके नज़दीक में हम बहुत सारे चार्जेज को ला के रख दिए। तो आपसे पूछा जा रहा है कि क्या पहले जो सौ सौ न्यूटन का विकर्षण बल लग रहा था दोनों तरफ, क्या अभी भी उतना ही लगेगा या इसके, इसमें कुछ परिवर्तन देखने को मिलेगा? यही हमारा क्वेश्चन था, यही हमारा क्वेश्चन था जिसको हम डायग्राम के माध्यम से भी आपको समझा दिए हैं। जरा सा सोचिए कि कहानी क्या होगा, फिर हम आपको दिखाते हैं। कोई परिवर्तन होगा तो बेटा कोई परिवर्तन नहीं होगा, इसमें कोई परिवर्तन होने वाला नहीं है। नहीं होगा तो क्या होगा, तो लिखेंगे नो electrostatic force, लिखेंगे no because electrostatic force is a two point body, point body attractive force और रिपल्सिव फोर्स। कौन सा force? Two point body attractive force या रिपल्सिव फोर्स होगा, ठीक है। ये हमेशा दो पॉइंट बॉडी के बीच ही फोर्स लगता है, इलेक्ट्रोस्टैटिक और रिपल्सिव फोर्स। इसका ये अर्थ हुआ दैट इज प्रेजेंस और फोर्स नेवर चेंजेस। यहां क्या लिखेंगे, that is force never changes either presence or absence of, either presence or absence of any point charges nearby it. इससे क्या पता चला कि आपको कह ये रहा है, ये क्या कह रहा है कि बिकॉज नहीं, क्योंकि electrostatic force जो होता है, वैद्युत बल जो होता है, वो बेटा दो पॉइंट बॉडी के बीच जो अट्रैक्टिव और रिपल्सिव फोर्स होता है वो बल होता है। हमेशा दो पॉइंट बॉडी के बीच ही रखता है, तीसरे और चौथा से उसको कोई मतलब नहीं होता है। फोर्स नेवर चेंजेज इट्स, क्या कहता है, फोर्स में कोई परिवर्तन नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? कि आइदर प्रेजेंस और absence of any point charges near by it, यानी उसके नजदीक अगर कोई भी बहुत सारे चार्ज को भी ले आएंगे तो उसके बल में कोई परिवर्तन नहीं होगा। यही आपका क्वेश्चन था और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। या ऐसे लिख सकते हैं कि चाहे इट इज इंडिपेंडेंट ऑफ, ऐसे भी लिख सकते हैं, it is independent of, it is independent of of, उसके बाद it is independent of present और absence of any charges near by it, यानी क्या, वो स्वतंत्र होता है, नजदीक में जितने भी चार्जेस लाएगा उससे electrostatic force को कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, क्योंकि वो उससे स्वतंत्र होता है। electrostatic force हमेशा टू पॉइंट बॉडी के बीच में लगता है। उम्मीद है ये भी क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए ये क्वेश्चन तो और भी लाजवाब है, बहुत लाजवाब क्वेश्चन है। क्या कहता है, द फ्री इलेक्ट्रॉन्स, इसको, इसका चर्चा हम लास्ट में करेंगे, ठीक है। आगे एक क्वेश्चन देखते हैं। कहता है व्हाट इज योर ओपिनियन, आपका क्या राय है, अपना नहीं, आपका क्या राय है, आप क्या सोचते हैं वो पूछा जा रहा है। What is your opinion about the claim of a research scholar that neutrino has a charge इतना। अब कहता है कि आपका क्या राय है कि एक रिसर्च स्कॉलर है, ठीक है, एक रिसर्च स्कॉलर है यानी साइंटिस्ट लेवल का लोग है, स्कॉलर है, वो ब्लेम लगाता है। वो ब्लेम क्या लगा रहा है कि कोई उसको कह रहा है कि न्यूट्रिनो के पास, जो न्यूट्रिनो है उसके पास इतना चार्ज पाया जाता है, तो वो कहता है कि ऐसा संभव नहीं है कि न्यूट्रिनो के पास इतना चार्ज पाया जा सकता है। ऐसा रिसर्च स्कॉलर ब्लेम लगा रहा है, उस पर आरोप लगा रहा है। कोई आदमी कह रहा है, जैसे हम ही कह रहे हैं कि किसी न्यूट्रिनो के पास इतना आवेश, इतना चार्ज पाया गया है, तो रिसर्च स्कॉलर कह रहा है कि आप जो कह रहे हैं ना सर, वो बिल्कुल गलत कह रहे हैं, आप जो कर रहे हैं वो बिल्कुल गलत है, ऐसा संभव नहीं है। तो जब हम उसका बात काट दिए तो हम तुमको ले आए कि आप बताओ या आप लोग बताइए कि क्या हम कह रहे हैं वो गलत है। वही चीज इसमें पूछा गया है। आप जरा सोच के बताइए तो क्या होगा आंसर। अब देखिए इसका आंसर क्या होगा, तो उसका कहानी कथन बिल्कुल सही था, वो सही कह रहा था। कहता है कि what is your opinion about, तो हम लिखेंगे नो। क्या? Because neutrino has no mass, neutrino के पास कोई मास नहीं होता है। अब जब बेटा मास नहीं होगा तो charge always exist on mass, but mass does exist without charge, लेकिन charge does exist, does not exist without mass. यानी कहता है कि किसी भी वस्तु को आवेशित होने के लिए उस वस्तु के मास का होना जरूरी है, लेकिन किसी भी वस्तु के मास द्रव्यमान होने के लिए चार्ज की कोई आवश्यकता नहीं होती है। अब कहता है कि न्यूट्रिनो के पास आपका कोई मास नहीं होता। जब न्यूट्रिनो के पास मास नहीं होगा, इट मीन्स कि hence it can not has any charge, hence it can not has, it can not has, has, इसको हटाओ, hence it can not has any charge. अब उसके पास मास होगा नहीं तो चार्ज होगा क्या? चार्ज नहीं होगा तो चार्ज होगा ही नहीं, तो ये आ कहाँ से जाएगा? जब चार्ज ही नहीं होगा तो आना संभव नहीं है। As charge is always associated with mass, as लिख देंगे, as charge is always associated with, always associated with mass, क्योंकि चार्ज हमेशा हमेशा मास के साथ ही रहता है, मास के साथ ही रहता है। इसके लिए हम कुछ नोटेबल पॉइंट आपको बता देते हैं, वो ध्यान रखिएगा, हमेशा ध्यान रखिएगा, आपको हमेशा काम आएगा, ठीक है। वैसे हम पढ़ाएंगे तो समझाते ही रहेंगे, बार बार आएगा। नोटेबल पॉइंट आपका क्या है वो आप जान लीजिए कि नोटेबल पॉइंट हम क्या बताने जा रहे हैं कि लिखिएगा charge does not exist without mass, ठीक है। और दूसरा लिखिएगा mass does exist without charge.
कहता है कि आवेश बिना, बिना द्रव्यमान का आवेश संभव नहीं है, ठीक है। किसी भी वस्तु को आवेशित करने के लिए, उस पर चार्ज लाने के लिए उस पर पहले मास को डेवलप करना होगा, यानी जब उसके पास मास होगा तभी उसके पास चार्ज संभव है, अदरवाइज संभव नहीं है। और दूसरा कहता है कि mass does exist without charge. Mass तो कोई भी बॉडी हो उस पर अगर फोर्स लगे, चाहे वो अट्रैक्टिव फोर्स लगे, ग्रेविटेशनल फोर्स लगे, रिपल्सिव फोर्स लगे, किसी भी प्रकार का फोर्स लगेगा तो उसके पास मास का होना जरूरी है। बेटा electrostatic force चार्ज में लगता है, लेकिन वस्तु पर चार्ज आने के लिए मास की आवश्यकता 110% जरूरी होता है, ठीक है। तो मास होगा तब, हाँ केवल मास होगा किसी वस्तु में चार्ज नहीं होगा तो हमेशा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगेगा, ठीक है। अगर मास के साथ चार्ज होगा तो उस पर दोनों बल काम करेगा। समझ में आ गया होगा, बहुत ही खूबसूरत और बहुत अच्छा क्वेश्चन था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है कि can ever the whole charge of a body be transferred to the other. क्या कहता है, किसी भी वस्तु के पास, जैसे मान लो हम ही है, तो हमारे पास मान लो 100 कूलम चार्ज है, सपोज कर लेते हैं हमारे पास 100 कूलम चार्ज है। कोई बच्चा कहा कि ओहो सर के पास 100 कूलम चार्ज है, 100 का 100 कूलम चार्ज उनसे बाहर निकालो, यानी हमारे बॉडी को क्या कर देना है, जीरो चार्ज पर पहुंचा देना है। क्या ये संभव है कि कोई बॉडी पे जितना चार्ज होगा उसका पूरा का पूरा चार्ज एक बॉडी से दूसरे बॉडी में ट्रांसफर कर दिया जाए? ये संभव है या फिर असंभव है? यही आपको इस क्वेश्चन में पूछा गया है। जरा सोच के जवाब दे के बताइए कि क्या ये संभव है। बिल्कुल संभव है बेटा, बिल्कुल संभव है। यस लिख सकते हैं, आंसर में क्या लिखेंगे, यस। काहे संभव है? तो चार्ज का एक प्रॉपर्टी होता है, लिखेंगे एज वी नो that, जैसा कि हम जानते हैं, हिंदी वाले भी लिखते चलिएगा, जैसा कि हम जानते हैं charge always resides on, resides on outer surface of the body. अब क्यों पाया जाता है वो हम बताएंगे, ये ड्यू टू रिपल्सन के कारण होता है, ठीक है। Outer surface of the body, यानी किसी भी वस्तु के या किसी भी सब्सटेंस पर या किसी भी पिंड पर चार्ज हमेशा वस्तु के बाहरी सतह पर लाई करता है, ऐसा हम लोग जानते हैं। ऐसा हम लोग क्या करते हैं, जानते हैं कि बाहरी सतह पर ही क्या करेगा, लाई करेगा किसी भी वस्तु का चार्ज, ये हम जानते हैं। और उसके बाद अगर मान लो कि ये बॉडी जो आपका दिया गया है वो स्फेरिकल हो, इफ इट इज स्फेरिकल, हम कहानी पूरा क्लियर कर देते हैं। इफ इट इज स्फेरिकल, गेंद के आकृति का हो, hollow spherical, then the charge will uniformly distributed, will uniformly distributed but in other shaped body it is ununiformly distributed. क्या कहता है कि आपका अगर स्फीयर होता है, क्या होता है बेटा, अगर स्फीयर होता है, ठीक है, स्फेरिकल बॉडी होता है, कैसा होता है, स्फेरिकल बॉडी होता है, अगर वो बॉडी आपका इट इज स्फेरिकल बॉडी, अगर स्फेरिकल बॉडी होगा तो चार्ज आपको सब जगह समान मात्रा में बिखरा हुआ रहेगा, यानी उसके बाहरी सतह पर समान मात्रा में चार्ज पाया जाएगा। अगर दूसरे किसी शेप का बॉडी होता है, दूसरे आकृति का बॉडी होता है, तब अनयूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड होता है, सब जगह चार्ज जो पाया जाएगा वो समान मात्रा में नहीं पाया जाएगा। दो पॉइंट, एक हम जानते हैं कि च-, आवेश जो है वो हमेशा वस्तु के बाहरी सतह पर लाई करेगा, और दूसरा कि अगर स्फेरिकल बॉडी गोलीय होगा तब चार्ज जो आपका लाई करेगा वो कहाँ लाई करेगा, तो चार्ज आपको सतह, बाहरी सतह पर सब जगह समान मात्रा में पाया जाएगा, दूसरे सब का होगा तो असमान मात्रा में पाया जाएगा। ठीक है, ये कहानी तो आपका ये दिया हुआ है, लेकिन कह रहा है कर सकते हैं तो बिल्कुल कर सकते हैं। देखो बेटा कैसे करेंगे, अब ध्यान से देखो। ये आपका कोई बॉडी है, ये चार्ज बॉडी है, इसके पास मान लो कि चार्ज है, ये चार्ज बॉडी है, और एज्यूम कर लेते हैं कि इसके पास अभी हम माने थे 100 कूलम चार्ज है। अब इस बॉडी को डिस्चार्ज करना है तो क्या करो, किसी दूसरे बॉडी को अंदर में ले आओ और इसको वायर से कनेक्ट कर दो। इसको क्या करो, वायर से कनेक्ट कर दो, तार से जोड़ दो। सारा का सारा चार्ज जो होगा पहला बॉडी का वो आपको किस बॉडी पर, इसका टोटल का टोटल चार्ज किस पर ट्रांसफर हो जाएगा, और बाहरी बॉडी पर ट्रांसफर हो जाएगा। और ये बॉडी जो आपका अंदर आएगा ये बिल्कुल अनचार्ज बॉडी हो जाएगा, बिल्कुल अनचार्ज हो जाएगा, टोटल का टोटल चार्ज। क्यों? क्योंकि इसको अंदर डाल दीजिए तो इस पूरे बॉडी का बाहरी सतह कौन बन गया, ये बन गया, ये बाहरी सतह बन गया, और टोटल चार्ज कहाँ चला आएगा, बाहरी बॉडी पर आ जाएगा। ठीक है, तो ये भी आपका एक बहुत ही सुपीरियर और बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था। तो अंदर का खाली हो जाएगा और टोटल का टोटल चार्ज आपका कहाँ, ये बाहर वाला बॉडी जो है इस बॉडी पे आ जाएगा, और अंदर वाला जो बॉडी आपको दिखाया गया है इस पर बिल्कुल ही चार्ज नहीं रह जाएगा, इस पर क्या हो जाएगा, बिल्कुल अनचार्ज हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा, अनचार्ज हो जाएगा। तो हाँ, ऐसा संभव है कि किसी भी बॉडी के 100% चार्ज को वहां से ट्रांसफर करके दूसरे बॉडी में भी लाया जा सकता है। किस प्रो-, प्रोसेस से, तो यही एक तरीका है बेटा, इससे हम क्या कर सकते हैं, टोटल चार्ज को ट्रांसफर कर सकते हैं। और सब प्रोसेस है जिस चार्ज का ट्रांसफॉर्मेशन तो होगा लेकिन 100% नहीं होगा, कुछ ना कुछ चार्ज वहां रह जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
क्या कहता है, क्या कैन टू सिमिलरली, क्या क्वेश्चन है हमारे पास, can two similarly charge bodies ever attract each other. क्या दो समान, आप क्या जानते हैं आप लोग कि समान आवेश के बीच में विकर्षण लगता है और विसमान आवेश जो होगा विपरीत आवेश के बीच में आकर्षण लगता है। पॉजिटिव पॉजिटिव विकर्षण लगेगा, निगेटिव निगेटिव विकर्षण लगेगा और पॉजिटिव निगेटिव आकर्षण बल लगता है, ये आप लोग जानते हैं। और अभी हम आपसे क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि दोनों चार्ज सेम है, यानी एक पॉजिटिव है तो दूसरा भी पॉजिटिव है, एक निगेटिव है तो दूसरा भी निगेटिव है, क्या दोनों के बीच में आकर्षण बल संभव है? आक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन दोनों के बीच में संभव है? तो आंसर मेरा होगा बेटा यस, यस सर, ऐसा है कि दोनों के बीच में आपको आकर्षण बल संभव है। लेकिन कब, कैसे और क्यों संभव है ये जानना ज्यादा जरूरी है। कब, कैसे और कब संभव है, तो संभव है, कब संभव है, जैसे मान लो कि ये बॉडी ले लिए, तो ये बॉडी आपका लिए है और इस पर चार्ज जो आपको दिखाया जा रहा है, जरा आप ध्यान से देखिएगा तो आपको बहुत कुछ समझ में आने वाला है बहुत जल्दी। इस पर आपका प्लस क्यू है, दूसरा हमने बॉडी ले लिया है, इस पर आपका जो चार्ज आपको दिखाया जा रहा है वो भी आप देख ही रहे होंगे, तो इस पर आपका चार्ज लिया गया है plus, plus Q, plus Q उस पर था, इस पर भी प्लस क्यू था, यानी आपको दिखाई दे रहा होगा एक कैपिटल क्यू दूसरा स्मॉल क्यू, दोनों पर चार्ज समान लिए हैं बेटा, बिल्कुल समान कर दिए, इस पर भी पॉजिटिव इस पर भी पॉजिटिव। कौन सा बल लगेगा? विकर्षण बल। लेकिन हमने कहा है नहीं, आकर्षण बल भी लगेगा। कौन सा बल लगेगा? आकर्षण बल। तो आकर्षण बल कब, कैसे और कहाँ लगेगा वो कहानी जरा ध्यान से देखिएगा, आप दिमाग को इधर उधर नहीं ले जाइएगा, बिल्कुल जो हम बताने जा रहे हैं बिल्कुल उसी पर ध्यान कंसंट्रेट करके रखिएगा। ध्यान कंसंट्रेशन आपका भंग होगा, बिल्कुल आपको समझ में नहीं आएगा। हम बार-बार कह रहे हैं कि कंसंट्रेशन को बनाए रखिए, सांद्रण को बिल्कुल बनाए रखिए, उसको डिस्टर्ब नहीं होने दीजिए। डिस्टर्ब होने दीजिएगा तो आप बुरी तरह से फंस जाइएगा। इस पर पॉजिटिव है, पॉजिटिव है, पॉजिटिव है, पॉजिटिव है, पॉजिटिव है, और यहाँ आपका positive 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 positive, इधर ट्यून बन गया है पॉजिटिव पॉजिटिव। और यहाँ पर जो होगा वो आपका सारा निगेटिव चार्ज इसका जो होगा वो आपको यहाँ पर चलाएगा, सारा निगेटिव चार्ज क्या होगा, यहाँ चलाएगा। तो आप देखिए क्या किए हैं कि ये आपका इस पर बहुत ज़्यादा चार्ज होगा, यानी अधिक आवेश होगा। एक पर आवेश जो हो वो क्या हो, बहुत ज़्यादा हो, और दूसरा पर आवेश जो हो वो आपका बहुत कम हो। इस पर क्या, एक पर बहुत ज़्यादा आवेश हो यानी इस पर बहुत ज़्यादा, और एक पर आपका बहुत कम आवेश हो। दोनों पर आवेश जो होना चाहिए, एक पर अधिक होना चाहिए बहुत ज़्यादा, और एक पर बहुत कम हो। पहला नंबर पॉइंट, ठीक है। और दूसरा नंबर पॉइंट यानी आपका प्लस क्यू जो है वो बहुत ज़्यादा है किसके कंपैरिजन में, बहुत ज़्यादा है किसके कंपैरिजन में, स्मॉल क्यू के कंपैरिजन में आपको बहुत ज़्यादा है। पहला नंबर पॉइंट। दूसरा नंबर पॉइंट कहता है कि इसको बहुत नज़दीक ला के रख दीजिए। बहुत नज़दीक यानी दोनों को सटाना नहीं है, दोनों का आपस में सटाना नहीं है, लेकिन सटाएंगे तो कंडक्शन का क्रिया शुरू हो जाएगा। वो हम चार्ज में पढ़ाएंगे, इंडक्शन, कंडक्शन और रबिंग, तीन कहानी, ठीक है। तो सटाना नहीं है, लेकिन दोनों को करीब ला देना है बिल्कुल, कि उससे आगे अगर बढ़ाएंगे तो दोनों एक दूसरे से चिपक जाए और सट जाए, तो दोनों को करीब ले आए। अब देखिए बेटा ये क्या होगा कि ये प्लस प्लस के बीच में आपका रिपल्सन फोर्स लगेगा, आपको नजर समझ में आ रहा होगा, यहाँ विकर्षण बल लगेगा जैसा कि हम आपको दिखा रहे हैं। लेकिन यहाँ जो आप देख रहे हैं प्लस माइनस, तो यहाँ पर आपका अट्रैक्शन फोर्स लगेगा। कौन सा फोर्स लगेगा? अट्रैक्शन फोर्स लगेगा। दिखाई दिया कि नहीं दिया? तो नीचे आपका आकर्षण बल लग रहा है, नीचे क्या लग रहा है? आकर्षण बल लग रहा है। ऊपर जो बल लग रहा है वो आपका कौन सा बल लग रहा है? तो रिपल्सिव फोर्स लग रहा है। ऊपर क्या लग रहा है? रिपल्सिव फोर्स लग रहा है। तो आपका यहाँ जो फोर्स लगेगा वो दो तरह का फोर्स लगेगा। तो ये आपका जो फोर्स है, हम जस्ट इसको एज्यूम करके दिखाते हैं कि ये आपका एफ वन फोर्स लग रहा है, ये आपका एफ टू फोर्स लग रहा है। चार्ज तो आपको पता है कि क्या है नहीं है, तो चार्ज का तो दोनों में मैग्नीट्यूड लेंगे। चार्ज का हमेशा मैग्नीट्यूड लिया जाता है। चार्ज का क्या लिया जाता है? हमेशा जो आप क्वेश्चन बनाएंगे, फोर्स निकालेंगे, तो उसमें मैग्नीट्यूड लेते हैं, साइन से हमको कोई मतलब नहीं होता। तो इसका, इसका दोनों का मैग्नीट्यूड होगा, इसका आर ज़्यादा होगा, इसका आर क्या होगा? ज़्यादा होगा, इसके बीच का दूरी जो होगा वो ज़्यादा होगा, और इसका जो आर होगा वो कम होगा। आवेश सेम है, आर इसका ज़्यादा हो गया, इसका आर कम हो गया। इट मीन्स क्या कि आपका जो एफ टू फोर्स लगेगा वो आपको एफ टू एफ वन से बहुत छोटा लगेगा। एफ टू फोर्स बहुत कम लगेगा, ये फोर्स ज़्यादा लगेगा। ये आपका बहुत कम लगेगा, ये फोर्स ज़्यादा लगेगा। क्यों ज़्यादा कम लगेगा? तो आवेश का गुणनखंड दोनों में सेम है, वन बटा फोर पाई एप्सिलॉन not जानते हैं आप लोग, eight point five four into ten to the power nine या नौ गुने टेन टू दी पावर नौ, वो तो सेम है, कांस्टेंट चीज़ है, तो वो आपका सेम हो गया नहीं। और उसके बाद चार्ज भी दोनों का सेम है, क्यू वन गुने क्यू टू, इसका प्लस क्यू वन, इसका प्लस क्यू वन, स्मॉल और कैपिटल में इसका भी सेम है, लेकिन रेडियस में बहुत अंतर, यानी दूरी में बहुत अंतर हो जाएगा। इसके बीच काफ़ी दूरी है और इसके बीच में कम दूरी है, तो आपका जो अट्रैक्शन फोर्स होगा, अट्रैक्टिव फोर्स होगा, वो बहुत ज़्यादा हो जाएगा और रिपल्सिव फोर्स आपका बहुत कम हो जाएगा। तो दो चीज हुआ। तो यहाँ पर ये किसके कारण हुआ? तो इंडक्शन के कारण। किसके कारण?
To follow the induction process. किस प्रोसेस को फॉलो किया? To follow the induction process, to follow the induction process. यहां पर टू फॉलो, किस नियम को फॉलो किया? Follow the induction process. Charge में हम पढ़ेंगे इंडक्शन प्रोसेस, इंडक्शन विधि का पालन किया और उसके कारण क्या हो गया? इन दोनों के बीच में कौन सा फोर्स लगना शुरू हो गया? आकर्षण बल। ये बड़ा बल है और ये छोटा बल है, तो किसका काम करेगा? आकर्षण का काम करेगा। तो दो समान आवेशित वस्तु के बीच में भी आकर्षण बल लगता है, लेकिन कब? दो पॉइंट याद रखिएगा, एक के पास आवेश बहुत ज्यादा हो, दूसरे के पास आवेश बहुत कम हो, नंबर वन पॉइंट। दूसरा, दोनों को एक दूसरे के बहुत करीब लाना है, सटाना नहीं है, ठीक है। तब आपको आकर्षण बल दोनों के बीच में काम करना शुरू कर देगा। और एक क्वेश्चन हम आपको पीछे छोड़ दिए हैं, जरा हम उसका चर्चा कर लेते हैं पहले, उसके बाद आपको बताएंगे। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जरा सा सोचने समझने पर प्रेशर डालिएगा, दिमाग पर जोर डालिएगा, क्या होता है। क्या कहता है? The free electron in a metal are gravitationally attracted towards the earth. क्या कहता है कि जो धातु में मुक्त इलेक्ट्रॉन पाया जाता है, हमने हिंदी में भी क्वेश्चन लिख दिया, जो धातु में मुक्त इलेक्ट्रॉन पाया जाता है उस इलेक्ट्रॉन का बेटा कुछ ना कुछ मास तो होता है। आपको हम बताए हैं nine point one into ten to the power minus thirty one K G या माइनस ट्वेंटी एट ग्राम। तो कहता है कि इलेक्ट्रॉन जो आपको धातु में पाए जाते हैं, उस धातु में जो मुक्त इलेक्ट्रॉन पाया जाता है उसको भी अर्थ का गुरुत्वाकर्षण बल खींचने का काम करता है, ठीक है। अर्थ का गुरुत्वाकर्षण बल क्या करता है? उसको भी खींचने का काम करता है। जैसे मान न लो हमारा बॉडी है, तो हमारे बॉडी पर पृथ्वी अगर बल लगा रही है तो हमारे कान पर भी लगा रही है। कान पर नहीं लगाना शुरू करेगा ना तो कान हमारे शरीर से निकल के घूमने लगेगा, ठीक है। हमारे आंख पर भी लगा रहा है, नहीं लगाएगा ना तो शरीर से आंख निकल के घूमना शुरू कर देगा, पकड़ पकड़ के तो लोग चिपका के रखेगा, ऐसी स्थिति आ जाएगी। तो कहता है कि धातु में जो आपको मुक्त इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं उसको पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल आकर्षित करता है, ऐसा इसमें लिखा गया है। कहता है वाई देन, तब क्यों, they don't settle to the bottom of the conductor as the sediment settle to the bottom of the river. तब कहता है कि क्यों वो जो धातु का मुक्त इलेक्ट्रॉन है वो किसी भी चालक के नीचे में, चालक के तल में क्यों नहीं आके बैठ जाता है, ये क्वेश्चन कर रहा है। जैसे कि नदी में जो बालू पाया जाता है, तो नदी में जो बालू के छोटे-छोटे कण होते हैं, उस बालू के छोटे-छोटे कण पर।
अर्थ जो है वो आपका आकर्षण बल लगाता है तो वो सारा बालू नदी के नीचे बैठ जाता है, नदी के तल में क्या हो जाता है, बैठ जाता है। तो वैसे ही आपको किसी भी धातु के मुक्त इलेक्ट्रॉन पर अर्थ अगर आकर्षण बल लगाता है तो उस चालक के जितने भी इलेक्ट्रॉन्स होने चाहिए, मुक्त इलेक्ट्रॉन, सब नीचे बैठ जाना चाहिए और वो चालक क्या बन जाएगा, अचालक बन जाएगा। तो बिजली को भी ढोने के लिए किसकी आवश्यकता होगी, तुमको और हमको सर पर लेके ढोएंगे, सर पर लेके ढोएंगे। तो ऐसा क्यों नहीं होता है, यही आपके लिए क्वेश्चन है। और ये क्वेश्चन आपका एच डब्ल्यू का क्वेश्चन है, हमारा इस लेक्चर का एच डब्ल्यू का क्वेश्चन है। जो बच्चा इसका सटीक जवाब देगा और प्रॉपर वे में जवाब देगा, याद रखना वो बच्चा मोस्ट इंटेलिजेंट बच्चा होगा, मोस्ट इंटेलिजेंट बच्चा होगा। और हम आते ही अगले लेक्चर में जब हम शुरुआत करेंगे इसका electric charge या कोई भी टॉपिक लेके आएंगे अगले लेक्चर में, तो सबसे पहले उस बच्चा का नाम लेके ही चिल्लाएंगे कि मान गए तुमको कि हाँ तुम्हारे पास कुछ दिमाग है। जरूर कमेंट करके बताइएगा। तो इस प्रकार हमने क्या किया, आपका एक छोटा सा लेक्चर जो आपको Physics का कुछ क्वेश्चन के साथ लाए थे और आपको समझाने की कोशिश किए थे। अब हम लोग इसको समझेंगे तो इससे एक दो क्वेश्चन और करेंगे और तब हम लोग चैप्टर की ओर प्रोसीड करेंगे। कब? जब आप लोग का, आप लोग का जो रीबैक होगा, यानी आप जो इसको देखेंगे और देखने के बाद जो आप रिजल्ट निकालेंगे, अगर वो आपके लिए फ्रूटफुल रहा, सही लगा, आप लोग कमेंट करके बताइए, अच्छा लगा, बेहतर परफॉर्मेंस रहेगा, तो इसको आगे भी कंटिन्यू ऐसे किया जाएगा। ठीक है, तो इस प्रकार आपको जो दिया गया उसको शांति से देखिएगा, समझिएगा, पढ़ने का कोशिश कीजिएगा। कहीं कोई प्रॉब्लम होगा तो आप लोग सीधा कमेंट कीजिएगा, नहीं तो आप जहां देख रहे हैं उसके नीचे आपको चल रहा होगा, वहां पर मेरा नंबर दिखाई देगा, क्या उस नंबर पर सीधे उठाना है, कॉल करके बताना है, व्हाट्सअप कर देना है। और यहाँ पर कुछ चाहिए संशोधन तो कमेंट करके बताइए बेटा, यहाँ पर संशोधन तो कमेंट, क्योंकि जब हम क्लास लेने आते हैं तो आपके कमेंट को एक बार देख लेते हैं, तब हम स्टेज पर चढ़ते हैं और पढ़ाना शुरू करते हैं। तो याद रखिएगा, इसको कंप्लीट करके आइए, रिवाइज कीजिए, पढ़िए जो दिक्कत है, और अगले लेक्चर का इंतजार कीजिएगा। खाइए पीजिए, हंसिए मुस्कुराइए, दूसरे को भी खुश रहने दीजिए, खुद भी खुश रहिए। तब तक के लिए best of luck, thank you.